चोपड़ा है जो किस ने यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ मेरे पैरे बचो जैसा कि आपको पता है 24 फिलिंग का आज लास्ट टेट है जिन कंडिडेट ने 24 फिलिंग नहीं की है वो आज 24 फिलिंग कर दें कि कब सीट मिलनी है कब चोड़नी है उसके बारे में साथे साथ मैं ये भी बताऊँगा कि आपको 24 फिलिंग के दोरान कौन कौन सी चीजों का ध्यान रखना है श्योड़ी मैं ये वीडियो बनाने मीं थोड़ा लेट हो गया first round के process के बारे में क्या क्या होगा first round में तो twice filling तो आपने कर ली होगी अगर नहीं किया है first round की तो कर लें इसका मैं आपको बाद में बताऊंगा कि 24 filling के दोरान क्या क्या बातों का ध्यान रखना चीए बात कर लेते हैं पहले हम first round process के बारे में तो first round के लिए आपने अभी 24 से fill करनी हैं, 24 fill करने के बाद में 29 को result आएगा, जब 29 को result आगया तो उसके बाद आपके पास में 2 option रहेंगे, एक option ये रहेगा कि या तो आपको seat alert होगी, और दूसरा option ये रहेगा कि आपको seat alert नहीं होगी, तो इन दोनों option में सबसे पहला option ये है कि अगर आपको seat alert नहीं होती है, तो जाइर सी बात है आप second round और आगे के सभी rounds के लिए eligible रहेंगे, और उनमें आप choice fill करके seat ले सकते हैं, तो ये तो उस condition में है जब आपको seat नहीं मिलती है, जब आपको seat मिल जाती है, first round में आपको कोई seat alert हो जाती है, तो आपके पास दो option हैं, या तो उस seat को आप join करें, या फिर first round से free exit ले ले लें, free exit का मतलब ये है कि आपको अगर first round में एक बार seat alert हो जाती है, तो उस seat को आप छोड़ सकते हैं, आपको कुछ भी नहीं करना है, आप एकदम सांत बैठे रहेंगे और second round की जैसे ही twice filling होगी, उस twice filling में आप twice fill करके अपने seat ले सकते हैं second round में, तो first round free exit का मतलब ये ही है कि result announce होने के बाद अगर आपको कोई seat alert हो जाती है, उस पर आप join नहीं करना चाते हैं, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, कहीं आपको consent देने के आवश्यकतर नहीं है, कि मैं seat पर नहीं जाना चाता, कहीं आपको बताने की ज़ुरत नहीं है, आपको चुपचाब बैठे रहना है, second round का wait करना है, या फिर अपने state का wait करना है, तो ये तो हो गया, फिर एक जित, आप दूसरी condition ये है कि first round में seat allot हो जाती है, और उसको join करके हम upgrade करना चाते हैं, तो इस condition में आपको college जाना है, allotate college में जाना है first round की में, वहाँ original documents deposit करने है fees deposit करनी है, और वहाँ पर आपको एक option देना है, वहाँ से आपसे एक option लिया जाएगा, कि क्या आप upgradation के लिए willing है, तो वहाँ पर आपको upgradation के लिए willingness देनी है, जिससे आप second round में अच्छी college ले सकते हैं, अगर आपको first round में अच्छी college मिल गई है, और आगे आप second round में participate नहीं करना चाते हैं, तो आप यहाँ no का option दे दें कि हम second round के लिए willing नहीं है, second round में हम upgrade नहीं करना चाते हैं, तो आपकी counseling वहीं end हो जाएगी, आपको आगे second round में 24 फिल वगरा के लिए करने के लिए कोई option नहीं है, यह उन बच्छों के लिए होते हैं, जिनके top की college मिल जा यह नहीं कि हम second round में willing नहीं है, अपग्रेड के लिए, अब ऐसे candidate जिनको second round में अच्छी college लेनी है, अपग्रेड करना है, तो वो यहाँ पर first round की joining के समय willingness में yes option दे दें कि हम second round में participate करना चाते हैं, तो वो candidate second round में 24 फिल करके seat ले सकते हैं, अब इस दोरान ऐसा भी हो सकता ह है कि आपको state में seat मिल जाए, आप state में seat लेना चाते हैं, तो आप इस seat को resign भी कर सकते हैं, कब तक कर सकते हैं, जब joining time होता है, first round का, तब तक आप इसको resign कर सकते हैं, कभी भी आप college में जा करके, अपने documents फीश वापस ले लो, और resign कर दो कब तक, जब तक आपका reporting time होता है, तो ये तो हो गया first round की बात, यानि कि first round में आपका सब कुछ complete हो गया, first round का process complete हो गया, अब यहां तो तीन बातें और आती हैं, दो तीन बात और ये आती हैं, कि पिछली साल से पिछली साल एक नया ही rule आया था, उसमें ये था कि first round की seat है, वो second round से दो दिन पहले तक आप छ seat upgrade कर सकते हैं, तो इसको देखते हुए वो rule automatic खतम हो चुका है, कि आपको second round के allotment के दो दिन पहले first round की seat चोड़नी है, नहीं तो आपको second round के rule लागू हो जाएंगे, ऐसा rule था, वो rule automatic खतम हो चुका है, अब rule क्या है, अब ऐसे candidate जो first round में join कर चुके हैं, और उनके बाद म उन candidates ने seat fill की है, second round में उन्होंने choice fill की है, और उनकी choice upgrade नहीं हुई है, upgrade नहीं हुई है का मतलब, जो first round की seat है, वो उन्होंने ले रखी है, second round में उससे better college लेना चाह रहे थे, लेकिन वो नहीं मिली है उसको, लेकिन वो candidate ये सोच रहे हैं कि हमें upgrade seat तो नहीं मिली है, लेकिन कोई बार नी हम first round की seat को भी नहीं रखना चाहते हैं हम state में जाना चाहेंगे या फिर हम mop up में जाना चाहेंगे हम ये भी seat नहीं रखना चाहते हैं तो ऐसे candidate को कोई नुकसान नहीं है किसी परकार का second round का जब result आ जाता है तो उस second round के result के दो दिन बाद तक first round की seat को छोड़ सकते हैं यानि कि जो आपने first round की seat पर join कर रखा है उसको आप छोड़ सकते हैं second round में seat आपको अगर upgrade होके नहीं मिली है तो आपको कोई security money का नुकसान नहीं है कोई आप को ऐसा नहीं है कि आप आगे eligible नहीं रहेंगे ऐसा भी कुछ नहीं है second round के दो दिन बाद तक आप seat छोड़ते हैं mcc तक बाका इदर date दी जाएगी cut of date की आज इस date तक आप seat छोड़ सकते हैं इतने बज़े तक छोड़ सकते हैं तब तक आपको कोई नुकसान नहीं होगा तो ये rule एक पहले होआ करता था और ये अब की बार लागू हो गया है औ आप बात करेंगे हम की second round में first round की तो ये सारी condition होगी और second round में जो first round की college है first round में हमने college ले ली है और second round में वो upgrade नहीं हुई है हम ये चा रहे हैं कि ये first round की seat हमारे पास retain रहे और mop up round में इसी seat को हम फिर से upgrade करें तो क्या ये संभव है तो ये बिल्कुल संभव है क्योंकि आपने उस seat को resign नहीं करना है second round के दो दिन की बात तो आपके पास first round वाली seat hold रहेगी और first round वाली seat hold रहेगी तो जब result आजाएगा और mccc का notice आजाएगा एक cut of date आजाएगी कि first round की seat अगर आपकी upgrade नहीं हुई तो इस तारीक तक छोड़ सकते हैं अगर उस तारीक तक आप उस seat को नहीं छोड़ते हैं तो कोई दिकत नहीं है वो आपकी second round की seat मानी जाएगी और second round की seat पर आप third round तक upgrade कर सकते हैं अगर आपकी second round में seat upgrade नहीं की है नहीं हुई है तो आप third round में उसको upgrade कर सकते हैं तो आपकी जो first round वाली seat है अगर आप जब तक उस पर resign नहीं देते है तब तक उसको third round में upgrade कर सकते हैं, third round तक upgrade कर सकते हैं, हाँ, ऐसा हो सकता है, कि आपका third round तक ये consent लिया जाए, third round के समय आप से consent लिया जाए, कि क्या आप first round की, ये जो second round हो गया भी तो आपकी second round की rule हो गया उस seat पर, उसको आप upgrade करना चाहते हैं, अगर ऐसा consent लिया भी जा सकत और नहीं भी लिया जाने से आपका 24 filling का अगर option मिलता है उसमें मिलेगा ही तो उसमें आपको mop up round में या third round में 24 फिल करके upgrade करवा लेना है तो first round की seat भी आपकी upgrade हो जाती है third round में और second round की seat भी upgrade हो जाती है जब तक आप design नहीं देते हैं तो तो यह first round के connected rule हो गए second round में और third round मे अब यहां एक बात और आती है एक बात और यह आती है कि जो second round है second round state का उस state के second round के rule पहले वाले जैसे ही है अभी उनके लिए कोई ruling नहीं आई है कि second round में अगर किसी मिन ने state में seat join कर ली तो वो आगे participate mop up में कर सकता है mop up में भी upgrade कर सकता है क्योंकि अलग-अलग state के अलग-अलग rules है तो यह second round से mop up round के लिए जो up gradation का system है यह state में जैसे जैसे आएगा किस state में आ रहा है किस में होगा तो यह जब update होगा तो हम आपको inform कर देंगे फिलाल तक यही है कि आपको second round से state में mop up के लिए ऐसा कोई rule न निकल के आ रही है जो rule change हुआ है उसमें आपके दो परकार के rule change हो गए है पहला rule यह change हो गया है कि पहले आप second round के दो दिन पहले तक first round की seat छोड़ सकते थे उसके बाद आपको second round के rule लग जाते थे वो rule बिलकुल खतम हो गया है यहाँ अभी rule यह हो गया है कि आपकी first round की seat अगर second round में upgrade नहीं होती है तो second round के result के दो दिन बाद तक आप उस seat को छोड़ सकते हैं उसमें आपको कोई नुकसान नहीं है तो यह rule हो गया और दूसरा rule यह हो गया कि आप second round की seat को third round में भी upgrade कर सकते हैं first round वाली seat को भी आप third round तक अपग्रेड कर सकते हैं क्योंकि second round में joint candidate के second round seat के rules लागू हो जाएंगे तो ये condition है first round से connected आगे third round तक आप कैसे इसमें seat को upgrade कर सकते हैं अब हम बात करेंगे इसमें stray vacancy round में तो आपको एक चीज का जरूर ध्यान रखना है stray vacancy round में कि अगर आपको mop up में seat मिल गई है उसको आप छोड़ देते हैं तो stray में eligible नहीं रह है कि stray में भी eligible नहीं रहेंगे और stray में अगर seat मिल गई है और उसको आप join नहीं कर सकते हैं तो आप दो साल के लिए बैन हो जाओगे उसके बाद आप participate नहीं कर सकते MBBS की counseling में MBBS वीडिये से MCC की या फिर जो भी state counseling है दो साल के लिए आप बैन हो जाएंगे अब बात करें हम चwarz filling process की partnerships करते समय हैं अभी आपको तो first round की जो आपने च्वाइस पिलिंग की है second round की च्वाइस फिलिंग भी करनी है मोपप की भी करनी है, second round के बाद stray की भी करनी है मोपप के बाद में तो आप twice fill करते से मैं इन बातूं का ध्यान रखें, सबसे पहले आपको PG benefits state का ध्यान रखना पड़ेगा कौन से state में PG में benefit होता है कुछ state ऐसे हैं जहां PG में काफी low cutoff जाती है काफी ब्रांच ऐसी हैं जहां उस state की PG में काफी down cutoff जाती है तो आपको ऐसा state choose करना है जिसकी PG में cutoff काफी down जाती है तो आपको अच्छी ब्रांच मिल सकती है PDR, Radio, Dharma ऐसी जैसी ब्रांच मिल जाएगी तो आपका PG में कोई नुकसान नहीं होगा दूसरा education उस college की कितनी education है क्योंकि आजकल ऐसा हो गया है नई college में तो काफी ज़्यादा दिक्कत आ रही है professor वगरा की दिक्कत आ रही है ठीक से रन नहीं हो पा रही है तो ये भी आपको ध्यान रखना है distance का ध्यान रखना है जो girls candidate है अपने state में लेते हैं बैटर रहता है इसके बाद में bond का तो आपने खास ख्याल रखना ही रखना है bond का मदलब ये है कि आपका कितना bond है ये तो आपने खास ख्याल रखना ही है इसके बाद में fees का ख्याल रखना है आपने किस college की कितनी fees है क्योंकि काफी सारे college ऐसे हैं जिनकी काफी fees है तो वो आपने यहां खयार रखना है दूसरी बात आपने यहां ध्यान रखना है environment का college का माभूल कैसा है जिस से college में आप admission ले रहे हैं किस तरह के candidates मतलब आपके area की candidates भी उसमें हैं या नहीं है old colleges का अपने ध्यान रखना है उनको पहले preference देना है hospitals उस college के साथ में कैसा जुड़ा हुआ है उसमें कितनी बेड़े फैसलिटी है infrastructure college का कैसा है और उस college की ranking कैसी है तो इन सब का आपको ध्यान रखना है इन बातों का choice filling के choice filling 26 तारिक यानि की आज रात 11 बज़ के 55 मिनट तक कर सकते हैं लेकिन जिन candidate को choice लोग करना है वो आज 26 जुलाई को 3 बज़े बाद में लोग कर सकते हैं यानि 3 बज़े से लेकर के 11 बज़ के 55 मिनट तक जो उन्होंने choice फिल की हैं उनको लोग कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे एक बार अगर आपने 26 जुलाई कर दी उसके बाद आप बिलकुल उसमें correction नहीं कर पाएंगे बिलकुल उसमें edit नहीं कर पाएंगे जो चुलाई से आपने फिल करके लोग कर दी वो first round के लिए final हो गई अब अगर कोई candidate लोग नहीं करता है तो ये रात 12 बजे ओटो लोग हो जाएंगे किसी को टेंशन लेने की आवशक्ता नहीं है अगर आप लोग नहीं करते हैं तो ये रात 11 बज़के 55 मिनट तक ये ओटो लोग हो जाएंगी मैं आपको यहां suggest करूँगा कि जब तीन बज़े बाद में जब भी लोकिंग की सुईदा मिल जाएगी आप एक बार पूरी तरह से ensure कर लें कि आपने जो 24 फिल कहीं हैं वो बिलकुल accurate हैं और उसके बाद में आप इसको लोग करके इसका print out ले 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 तो ये जानकारी थी हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के description box में लिंक है या फिर हमारी website www.sopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं पुराने कोलेजें इसमें जिसी sequence से दी गई हैं उस sequence से फिल कर सकते हैं और new college जो बाद में आपको शो हो रही हैं पोर्टल पे उनको आप नीचे फिल क कर सकते हैं तो यह जानकारी थी स्वाई सेज के बारे में मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंग